बात है, ऊंचे पहाड़ों और घने जंगलों के बीच बसे एक छोटे से गांव में mohan नाम का एक बारह साल का लड़का रहता था। इस दुर्लभ गांव में जीवन कठिन था और जीवित रहना एक दैनिक संघर्ष था। लेकिन mohan ने बाधाओं पर काबू पाने और सफलता की राह खोजने का दृढ़ संकल्प किया था। mohan का परिवार हमेशा से गरीब था और उनके छोटे से खेत में मुश्किल से उनके भरण पोषण के लिए भोजन पैदा होता था। अपनी कठिनाइयों के बावजूद mohan के माता-पिता उनमें खड़ी मेहनत, दृढ़ संकल्प और अटूट विश्वास के मूल्यों को स्थापित किया था कि वह अपने लिए एक बेहतर जीवन बना सकते हैं। एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण दिन गांव में एक तेज तूफान आया जिससे उनका साधारण घर भी नष्ट हो गया और उनकी फसलें नष्ट हो गईं। यह एक विनाशकारी झटका था, लेकिन mohan ने निराशा के आगे झुकने से इनकार कर दिया। वह जानता था कि उसे अपने परिवार की मदद करने के लिए और एक उज्जवल भविष्य बनाने का रास्ता खोजना होगा। दृढ़ निश्चय के साथ mohan गांव की सीमा से लगे घने जंगल की यात्रा पर निकल पड़ा। उसने जंगल के अंदर एक रहस्यमय पेड़ की कहानियां सुनी थीं, जिसके बारे में कहा जाता था कि उसके पास ऐसी पत्तियां थीं जो उपचार कर सकती थीं और पोषण प्रदान कर सकती थीं। आशा से प्रेरित और हताशा से प्रेरित होकर mohan ने उसकी ओर कदम बढ़ाया। जैसे ही वह जंगल में अंदर तक गया, mohan को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। उसे जंगली जानवरों और हमेशा मौजूद अज्ञात भय का सामना करना पड़ा, लेकिन गांव में अपने परिवार की पीड़ा के विचार से प्रेरित होकर वह आगे बढ़ता गया। दिन हफ्तों में बदल गए और mohan का दृढ़ संकल्प अटल रहा। आखिरकार उसकी नज़र उस रहस्यमयी पेड़ पर पड़ी जिसके पत्ते एक अलौकिक रोशनी से चमक रहे थे। बहुत सावधानी से उसने कुछ पत्तियां इकट्ठी की और अपने गांव की ओर लंबी यात्रा शुरू की। अपनी वापसी पर mohan ने चमत्कारी पत्तियों को अपने परिवार और साथी ग्रामीणों के साथ बांट लिया। पत्तियों ने न केवल उनके घावों और बीमारियों को ठीक किया, बल्कि कठिन समय के दौरान पोषण का एक अनूठा स्रोत भी साबित हुआ। गांव में खुशहाली आने लगी और लोगों के दिलों में आशा फिर से जाग उठी। mohan के दृढ़ संकल्प ने न केवल उनके परिवार को बचाया, बल्कि पूरे गांव में समृद्धि भी लाई। एक संघर्षरत बारह वर्षीय लड़के से प्रेरणा के प्रतीक तक की उनकी यात्रा की शक्ति और इस अटूट विश्वास का प्रमाण थी कि विपरीत परिस्थितियों में भी कोई भी जीवित रहने और आगे बढ़ने का रास्ता खोज सकता है। जैसे जैसे साल बीतते गए, mohan ने सीखना, बढ़ना और अपने आसपास के लोगों को प्रेरित करना जारी रखा। वह जानता था कि जीवन हमेशा चुनौतियां पेश करेगा, लेकिन वह यह भी समझता था कि दृढ़ संकल्प, कड़ी मेहनत और आशा से भरे दिल के साथ वह अपने रास्ते में आने वाली किसी भी चीज़ पर काबू पा सकता है। mohan की कहानी आने वाली पीढ़ियों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गई।